Welcome back friends, ये हमारी video number 40 class twelfth computer science with Python series के लिए, और हम डिस्कस कर रहे थे चैप्टर नंबर 7 ComputerNetworks को। और इस चैप्टर की प्रीवियस वीडियोस में हमने कुछ टॉपिक्स यहाँ पे डिस्कस किए थे जो हमें कम्युनिकेशन में हेल्प करते हैं, और इस वीडियो के अंदर भी हम कुछ और टॉपिक्स यहाँ पे डिस्कस करेंगे इस चैप्टर के लिए। तो सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं नेटवर्क टोपोलॉजी के साथ। तो सबसे पहले इस वीडियो के लिए टॉपिक हमारा है नेटवर्क टोपोलॉजी। अब देखिए, नेटवर्क टोपोलॉजी सिंपली बोला जाता है कि किसी भी नेटवर्क के अंदर हमारे जितने भी कंप्यूटर्स हैं या इन्हें हम नोड्स हम कह सकते हैं या हमारी टर्मिनल्स हैं, वो आपस में फिजिकली या लॉजिकली किस तरीके से कनेक्टेड हैं, यानी कि उनका जो फिजिकल या लॉजिकल स्ट्रक्चर होगा उसी को हम यहाँ पे नेटवर्क टोपोलॉजी या सिंपली टोपोलॉजी कहते हैं। उसमें आपके कंप्यूटर हो सकते हैं, कोई सिंपली उनको हम नोड भी कहते हैं, या अलग-अलग टर्मिनल्स हो सकते हैं, जैसे आपका एन कंप्यूटिंग में होते हैं जिसमें केवल आपका कंप्यूटिंग डिवाइस एक होती है एंड उनके साथ केवल हम माउस और कीबोर्ड वहाँ पे यूज़ करते हैं, पूरा वहाँ पे सेटअप नहीं होता। तो ये आपस में किस तरीके से कनेक्ट होते हैं इसी को हम नेटवर्क टोपोलॉजी कहते हैं। तो सिंपल सा है, network topology refers to the physical और logical layout of a network, यानी कि फिजिकली या किस लॉजिक के साथ वो सभी आपस में कनेक्टेड हैं उसी को हम नेटवर्क टोपोलॉजी कहते हैं। अब इसमें आपके कंप्यूटर्स हो सकते हैं या इनको हम टर्मिनल्स भी बोलते हैं या अलग-अलग पॉइंट हम बोलते हैं या नोड भी इनको हम बोल सकते हैं, तो ये सेम ही चीज़ है। तो नेटवर्क टोपोलॉजी का मेन जो होता है ये होता है कि आपकी कॉस्ट कितनी उसमें आने वाली है, उसके बेसिस पे हम नेटवर्क टोपोलॉजी या सिंपली टोपोलॉजी सेलेक्ट करते हैं। दूसरा वो कितना फ्लेक्सिबल है, यानी कि उसको हम एक्सपेंड कितनी आसानी के साथ कर सकते हैं। दूसरा वो आपका सिक्योर कितना है या कितना रिलायबिलिटी उसमें है, कितना हम उसमें रिलाई कर सकते हैं। तो इन सभी फीचर्स के बेसिस पे ही हम किसी टोपोलॉजी को सेलेक्ट करते हैं कि किस टाइप का नेटवर्क हमने क्रिएट करना है एंड उसका फिजिकल स्ट्रक्चर किस तरीके का होगा। तो सिंपली है, सिंपल यहाँ पे है, topology is selected based on cost, की कॉस्ट वहाँ पे कितनी लगने वाली है, फ्लेक्सिबिलिटी उसमें कितनी है और वो कितना रिलायबल है। तो simple selected based on cost, flexibility and reliability. तो इसमें सबसे पहले मेनली हमारी फाइव यहाँ पे टोपोलॉजी हम डिस्कस करेंगे। सबसे पहले इसमें आती है बस टोपोलॉजी। अब देखिए, बस टोपोलॉजी आपकी सबसे सिंपल यहाँ पे टोपोलॉजी होती है, जिसमें से, सिंपली आपका एक सेंट्रल केबल या एक सेंट्रल लाइन होती है एंड उसी लाइन से मेनली आपके मैक्सिमम जितने भी आपके नोड्स हैं या कंप्यूटर्स हैं वो कनेक्टेड होते हैं। यानी कि एक सेंट्रल लाइन है एंड उससे बाकी के आपके कंप्यूटर्स जुड़े हुए रहते हैं। मेनली आपने देखा होगा स्कूल लैब्स में और ऑफिसेज के अंदर एक सेंट्रल आपकी केबल होती है एंड उसी से आपके जितने भी टर्मिनल्स या कंप्यूटर्स हैं वो आपके कनेक्टेड रहते हैं। तो सिंपल सा है, in the bus topology uses a common single cable to connect all computers या सिंपली टर्मिनल्स, यानी कि एक सिंगल केबल को यहाँ पे यूज किया जाता है जिससे कि बाकी सारे टर्मिनल्स हमारे कनेक्ट होते हैं। कुछ इस तरीके से मान लीजिए हमने सिंपली एक यहाँ पे सेंट्रल केबल ले ली, तो इससे आपके अलग-अलग नोड्स या कंप्यूटर या टर्मिनल आपके जुड़े हुए रहते हैं। तो ये आपकी सेंट्रल केबल है जिसमें आपका मेन यहाँ पे कनेक्शन है और इसी से हम यहाँ पे बाकी कंप्यूटर्स को कनेक्ट करते हैं। तो इसके एडवांटेजेस क्या होंगे? पहला एडवांटेज तो ये है कि इसको एक्सपेंड करना काफ़ी आसान है, यानी कि इसको हम एक्सटेंड कर सकते हैं काफ़ी आसानी के साथ। इसमें नए नोड या कंप्यूटर हम बड़ी आसानी से हम इसको इसमें लगा सकते हैं। दूसरा, यहाँ पे आपका अगर हमको सिंपली इसमें जो कॉस्ट है वो भी कम, काफ़ी कम आता है, क्योंकि एक सेंट्रल केबल हमने यहाँ पे यूज़ करनी है एंड उसी के बेस पे हम बाकी की केबल्स के साथ बाकी सिस्टम कनेक्ट करेंगे तो कॉस्ट भी इसका कम आता है, इंस्टॉलेशन टाइम इसमें कम लगेगा, यानी कि इसको इंस्टॉल करना या इसको लगाना काफ़ी आसान है क्योंकि एक केबल के सहारा ही हमने सभी को यहाँ पे कनेक्ट करना है। तो सिंपल सा इसके जो एडवांटेज हैं वो भी मैंने यहीं पर लिख दिए हैं। Easy to connect and extend, इसको कनेक्ट करना और एक्सटेंड करना काफ़ी आसान है। Involves involves low cost of installation time, इसको इंस्टॉल करने में या सिंपली इसको लगाने में काफ़ी कम टाइम लगता है। Failure of single terminal will not affect the entire network, यानी कि अगर कोई एक सिस्टम हमारा यहाँ पे ख़राब भी हो जाता है तो ये बाकी यहाँ पे किसी भी टर्मिनल या कंप्यूटर को कोई इफेक्ट नहीं करता है। तो ये तो इसके एडवांटेजेस हैं, डिसएडवांटेज मैंने नहीं लिखे हैं, लेकिन डिसएडवांटेज क्या है कि अगर आपकी सेंट्रल केबल यहाँ पे कभी ख़राब होती है तो कोई भी सिस्टम आपका रन नहीं करता है, यानी कि ये सेंट्रलाइज्ड यहाँ पे पूरा स्ट्रक्चर है। अगर सेंट्रल केबल ही, मेन केबल ही हमारी ख़राब हो जाती है, उसमें ही आपके सिग्नल्स नहीं है, तो हमारा पूरा जो नेटवर्क है वो क्रैश करता है, कोई भी नोड या कंप्यूटर वहाँ पे काम नहीं करेगा। तो ये तो सिंपल था है बस टोपोलॉजी, इसको हम लीनियर टोपोलॉजी भी कहते हैं, तो इसको हम लीनियर टोपोलॉजी भी बोलते हैं। लीनियर यानी कि एक के साथ एक, एक लाइन के अंदर पूरे के पूरे हमारे कनेक्टेड है। मेनली ऑफिसेज के अंदर यही टोपोलॉजी है, इसी स्ट्रक्चर में हम सिस्टम को कनेक्ट करते हैं। वैसे तो कहीं भी ऑफिसेज में, स्कूल्स में केवल एक ही टोपोलॉजी यूज़ नहीं होती, हम सिंपली मिक्सअप वहाँ पे करते हैं अलग अलग जगह पे सिक्योरिटी के हिसाब से या कितना हमको एक्सपेंड करना है उसके हिसाब से हम लगाते हैं। लेकिन फिर भी अगर बेसिक से हम वन टू वन इनको देखें तो इस तरीके की आपकी टोपोलॉजी होती है। नेक्स्ट हमारा यहाँ पे आता है स्टार टोपोलॉजी। अब देखिए स्टार टोपोलॉजी में क्या होता है, एक सेंट्रल यहाँ पे नोड होती है, या एक सेंट्रल आपका यहाँ पे हब की तरह एक कंप्यूटर होता है या सिंपली आपका सर्वर होता है, एंड उसी से बाकी हमारे जितने भी टर्मिनल्स हैं वहाँ आपके सिग्नल जाते हैं या वहाँ से हम कम्युनिकेट करते हैं। तो ये आपका सेंट्रलाइज्ड कनेक्शन की तरह है, यानी कि एक सेंट्रल नोड या कंप्यूटर या सर्वर यहाँ पे होता है, इसको हम हब भी बोल सकते हैं। हब का काम आपको पता है, हब क्या करता है, जो भी उसके बाद डेटा होता है वो सभी को बांट देता है। तो यहाँ पे भी आपका सेम काम है, इसको हम सर्वर कहें, हब कहें, सेंट्रल नोड कहें या सेंट्रल कंप्यूटर कहें, एक ही यहाँ पे बात है। यानी कि एक आपका यहाँ पे सेंट्रल नोड होगा एंड इसी से आपके बाकी के कंप्यूटर यहाँ पे कनेक्ट होते हैं। तो ये आपका स्टार टोपोलॉजी है, यानी कि स्टार के फॉर्म में सेंट्रल जो आपका यहाँ पे है, तो इससे बाकी सारे के सारे नोड यहाँ पे कनेक्टेड होते हैं। तो इसका फ़ायदा क्या है, इसको भी काफ़ी आसानी के साथ हम इंस्टॉल कर सकते हैं क्योंकि एक ही से हमने कनेक्ट करना है। लेकिन यहाँ से थोड़ा सा ज़्यादा इसमें कॉस्ट लगता है क्योंकि हमको सेंट्रल से ही हर बार यहाँ पे केबल से कनेक्ट करना होता है हर एक नोड को। और यहाँ पे आपके जो डिसएडवांटेज हैं ये आपका बस की तरह है, बस में अगर सेंट्रल केबल हमारी ख़राब होती है तो सिंपली आपका पूरा का पूरा जो नेटवर्क है वो क्रैश कर जाता है। और यहाँ पे एक और आपका है कि आपको अगर दो टर्मिनल्स को आपस में बात करनी है तो डेटा जो है वो सेंट्रल केबल के थ्रू ही जाएगा, क्योंकि एक सेंट्रल केबल है तो इसके थ्रू ही आपका डेटा जाने वाला है। तो उसी तरह यहाँ से भी अगर दो टर्मिनल्स को आपस में बात करनी है, फॉर एग्जांपल वन एंड टू, इनको आपस में यहाँ पे कम्युनिकेट करना है तो जो डेटा है वो सेंट्रल जो यहाँ पे हमारी नोड या कंप्यूटर है उसके थ्रू ही हमारा जाने वाला है। तो ये इसमें डिसएडवांटेज भी आप इसको कह सकते हैं, एडवांटेज भी कह सकते हैं। अगर हमारा सेंट्रल सर्वर यहाँ पे और हम मॉनिटर करना चाहते हैं तो सिंपली हम सेंट्रल सर्वर की मदद से कर सकते हैं। तो ये मेनली मॉनिटरिंग पर्पज़ के लिए भी यूज़ होता है। तो सिंपल सी इसकी डेफिनेशन है, Star topology is based on a central node which acts as a hub और सर्वर, यानी कि आपका सेंट्रल नोड या सेंट्रल कंप्यूटर की तरह यहाँ पे एक्ट करता है, जो आपका एक हब हो सकता है, सर्वर हो सकता है, या आप इसको सेंट्रल नोड या सेंट्रल कंप्यूटर भी कह सकते हैं। तो सिंपल सा यहाँ पे आपका इसके जो एडवांटेज है, नोड्स नोड्स या simply computers communicate across network by passing data through central hub, यानी कि नोड्स जो कम्युनिकेट करती हैं वो सेंट्रल हब या सेंट्रल कंप्यूटर के थ्रू ही आपका आपस में कम्युनिकेट कर सकती हैं, जो अभी हमने डिस्कस किया। देन इसको, इसके जो फीचर्स हैं या इसके एडवांटेज हैं, ईजी टू कनेक्ट, इसको कनेक्ट करना ईजी है और एक्सटेंड करना ईजी है। और अगर आपका इसमें सिंगल टर्मिनल फेल होता है, यानी कि सिस्टम सिंगल कोई टर्मिनल फेल होता है, तो पूरे नेटवर्क को ये यहाँ पे इफेक्ट नहीं करता, will not affect the entire network. जैसा आपका बस की तरह है उसमें ही आपका सेम है, यानी कि आपका स्टार में भी सेम है, बस एक इसमें आपका सेंट्रल केबल है, इसमें आपका सेंट्रल सिस्टम होता है। तो ये तो आपका था स्टार टोपोलॉजी। नेक्स्ट हमारा है रिंग और सर्कुलर टोपोलॉजी। अब देखिए रिंग टोपोलॉजी आपका यहाँ पे या सर्कुलर टोपोलॉजी यानी कि एक सर्कल में नहीं होगा, बल्कि आपका जो सर्कल होता है क्लोज्ड होता है, क्लोज्ड आपका वहाँ पे स्ट्रक्चर है। तो यहाँ पे भी आपको जो नेटवर्क होता है ये क्लोज स्ट्रक्चर में होता है, यानी कि कुछ इस तरीके से हम इसको रिप्रेजेंट कर सकते हैं। इस तरीके से आपका एक क्लोज्ड फॉर्म में यहाँ पे आपका सर्कुलर टोपोलॉजी होती है, यानी कि सर्कल के अंदर आपका या एक क्लोज्ड फॉर्म में आपके सभी कंप्यूटर या नोड या टर्मिनल आपके कनेक्ट होते हैं। अब यहाँ पे देखिए हर एक जो आपका सिस्टम है वो अपने एडजस्टेंट या नेबरिंग दो कंप्यूटर के साथ यहाँ पे कनेक्टेड होता है, यानी कि एक मेन यहाँ पे है एंड या अगल बगल दो के साथ कनेक्टेड है, ये है तो ये भी दो के साथ कनेक्टेड है। तो इस तरीके से इसका स्ट्रक्चर बनता है। और जो डेटा का यहाँ पे फ्लो होता है वो आपका एक ही डायरेक्शन में होता है, या तो क्लॉकवाइज होगा या एंटी क्लॉकवाइज होगा। तो यहाँ पे इसका मेन एडवांटेज ये है कि ज़्यादा सिक्योर रहता है, स्मॉल ग्रुप के लिए ये काफ़ी आसान है। यानी कि अगर आपको छोटी सी छोटा सा कोई नेटवर्क बनाना है, छोटी सी आपकी टीम है, तो वहाँ पे आप रिंग टोपोलॉजी जो है उसको या सर्कुलर टोपोलॉजी जो है उसको वहाँ पे इंस्टॉल कर सकते हैं। ये इसका फ़ायदा है, इसमें सिक्योरिटी काफ़ी ज़्यादा है और दूसरा इसमें केबलिंग काफ़ी कम होती है, क्योंकि हमको अगल बगल के दो के साथ कनेक्ट करना है, देन वो भी आपके अगल बगल के दो के साथ कनेक्ट करेगा, तो जो यहाँ पे कॉस्ट है वो भी काफ़ी कम आता है। तो सिंपल था, in ring topology each node is connected to two two and only two neighbouring nodes, यानी कि रिंग टोपोलॉजी या सर्कुलर टोपोलॉजी में हर एक नोड या कंप्यूटर जो है अगल बगल के दो जो नोड है या कंप्यूटर है उन्हीं के साथ कनेक्ट होता है। The data travels in one direction from only from node to node around the network, यानी कि डेटा जो है वो एक ही डायरेक्शन में यहाँ पे फ्लो होता है, node to node around the network, यानी कि इस नेटवर्क के अराउंड आपका एक ही डायरेक्शन में डेटा फ्लो होगा, वो क्लॉकवाइज भी हो सकता है, एंटी क्लॉकवाइज भी हो सकता है। अब इसके फायदे क्या है, शॉर्ट केबल लेंथ, इसकी जो लेंथ है केबल्स की वो काफ़ी शॉर्ट होती है, ऑलरेडी मैं बता चुका हूँ। एंड ये सुटेबल है स्मॉल नेटवर्क के लिए, यानी कि छोटे नेटवर्क को क्रिएट करने के लिए काफ़ी अच्छा है। अब इसके डिसएडवांटेज क्या है कि अगर कहीं से भी आपका कनेक्शन इसमें ब्रेक होता है तो पूरा सिस्टम हमारा क्रैश कर जाता है, यानी कि अगर इसका यहाँ पे मान लीजिए ये नया कनेक्शन जो है हमारा यहाँ पे फेल होता है, इसमें कोई प्रॉब्लम होती है तो पूरा सिस्टम जो है वो हमारा क्रैश कर जाएगा। तभी ये काफ़ी स्मॉल ग्रुप्स के लिए बनाया जाता है, मेनली फोर टू फाइव या टेन तक भी आपका चलता है। इतने अगर आप इतने का ही अगर आपने नेटवर्क क्रिएट करना है तो सिंपली वहाँ पे हम रिंग या सर्कुलर टोपोलॉजी को क्रिएट कर सकते हैं। इसी तरीके से नेक्स्ट हमारा यहाँ पे है ट्री टोपोलॉजी। अब देखिए ट्री टोपोलॉजी ये है, ये आपका हियरार्किकल फॉर्म में काम करता है और मेनली इसमें स्टार एंड बस को ही हमने कंबाइन किया हुआ है, यानी कि अगर हियरार्किकल फॉर्म में अगर हमको कंट्रोलिंग करनी है एक हियरार्की, एक हियरार्की के फॉर्म में, तो हम ट्री को यूज़ करते हैं। अब इसमें आपके इसको इसमें आपके करेक्टरिस्टिक्स आपको मिलते हैं बस के भी और स्टार के भी, यानी कि आपका एक मेन यहाँ पे नोड होगा एंड उसके नीचे दो आपके नोड हैं मान लीजिए, देन इसके नीचे आपका इस तरीके से एक सेंट्रल केबल है एंड उससे हमारे अलग-अलग नोड यहाँ पे हैं, इसी तरीके से यहाँ भी है। तो ये आपका क्या है, ये आपका मिक्सअप है आपका बस एंड स्टार का। तो इसका जो बेसिक स्ट्रक्चर होता है एक इन्वर्टेड ट्री की तरह होता है, एक पेड़ की तरह होता है, उल्टा पेड़ उसका आप बोल सकते हैं, जिसकी जो रूट है वो आपका मेन सर्वर है एंड उसके नीचे जो ब्रांचेज होते हैं वो आपके अलग-अलग नोड्स हैं या वो आपके सब सर्वर्स हैं एंड उनके नीचे भी आपके और सिस्टम्स आते हैं, यानी कि हियरार्किकल फॉर्म में एक top to, top to bottom जो आपका स्ट्रक्चर होता है उस तरीके से इसका स्ट्रक्चर है। तो इसके फायदे जो आपके एडवांटेज हैं वो आपके बस की तरह और स्टार की तरह ही होंगे, यानी कि सेंट्रल अगर सर्वर खराब होता है तो सभी पे इसका इफेक्ट पड़ेगा। लेकिन अगर आपको यहाँ पे कंट्रोल करना है उसमें काफ़ी आसान है क्योंकि हियरार्किकल फॉर्म में है, इसको एक्सटेंड करना काफ़ी आसान है क्योंकि हम जैसे आपने यहाँ पे लगाया है देन आप सिंपली इसको एक्सटेंड करके काफ़ी आसान आराम से यहाँ पे इसको और सिस्टम्स को इसमें इंस्टॉल कर सकते हैं या कनेक्ट कर सकते हैं। तो सिंपल सा है, it combines the characteristics of the bus and star topology. Its basic structure is like an inverted tree. Inverted tree यानी कि उल्टे ट्री की तरह है, where root act, where root acts, चलिए इसको मैं ऊपर लिख देता हूँ, एक्ट्स एज अ सर्वर। यहाँ पे जो रूट है वो एक सर्वर की तरह काम करेगी, यानी कि उसके कंट्रोल में बाकी आपके जो सब सिस्टम्स हैं उसके नीचे वो कंट्रोल में रहते हैं। We can easily extend this network, इसको काफ़ी आसान होता है एक्सटेंड करना। इसके एडवांटेज डिसएडवांटेज आपका ट्री एंड यहाँ पे स्टार की तरह ही है, सॉरी आपका बस एंड स्टार की तरह है।
एंड फाइनली हमारा यहाँ पे आ जाता है मैश टोपोलॉजी, जिसको हम simply point to point topology या पॉइंट टू पॉइंट नेटवर्क या सिंपली क्लोजली कनेक्टेड नेटवर्क भी कहते हैं। इसमें क्या होता है, आपका हर एक जो कंप्यूटर है वो बाकी सभी कंप्यूटर के साथ कनेक्टेड रहता है, या हर एक आपकी जो नोड है वो, वो बाकी सभी कंप्यूटर्स के साथ कनेक्टेड रहती है। अब इसका फ़ायदा क्या होता है कि आपका डेटा जो कम्युनिकेशन स्पीड है वो काफ़ी बढ़ जाती है। जैसे आपका बस है या स्टार है, यहाँ पे तो अगर आपको कम्युनिकेट करना है और आपका सर्वर जो है बिजी है, क्योंकि आपका डेटा जो है वो सर्वर के थ्रू या आपका सेंट्रल नोड के थ्रू ही जाने वाला है, तो यहाँ पे आपको जो डेटा ट्रांसमिशन स्पीड है वो कम होती है। लेकिन यहाँ पे क्या होगा, आपके सभी सिस्टम्स आपस में कनेक्टेड हैं तो स्पीड काफ़ी बढ़ जाएगी, कम्युनिकेशन आसान होगा। और ये मेनली यूज़ होता है छोटे जब आपके नेटवर्क्स होते हैं, जैसे आपका रिंग है उसी तरीके से छोटे नेटवर्क्स के लिए हम इसको यूज़ करते हैं। अब इसका एक डिसएडवांटेज है कि इसमें केबलिंग बहुत ज़्यादा होती है, यानी कि केबल्स बहुत ज़्यादा यूज़ होता है तो कॉस्ट इसकी ज़्यादा आती है। बाकी इसके एडवांटेज हैं कि ये ज़्यादा सिक्योर है, बाकी के जो हमारे यहाँ पे स्ट्रक्चर है उनसे ये ज़्यादा सिक्योर होता है, क्योंकि हर एक सिस्टम आपका दूसरे सिस्टम से कनेक्टेड है। और अगर डायरेक्ट लिंक हमारा ख़राब हो जाता है तो हर एक सिस्टम आपस में कनेक्टेड है, तो हम अल्टरनेट पाथ की मदद से भी यहाँ एक दूसरे से कनेक्ट हो सकते हैं। तो सिंपल सा इसका स्ट्रक्चर मैं आपको अगर दिखाऊँ तो मान लीजिए ये हमारे यहाँ पे सिस्टम्स हैं, फोर हमारे सिस्टम्स हैं, तो आपका एक जो सिस्टम है वो बाकी सभी सिस्टम्स के साथ यहाँ पे कनेक्टेड होता है। जैसे ये सिस्टम है तो ये इन तीनों के साथ कनेक्टेड है, सेकेंड सिस्टम है तो ये भी वन टू थ्री तीनों के साथ कनेक्टेड है, थर्ड है तो वन टू एंड आपका थर्ड तीनों के साथ यहाँ पे कनेक्टेड है। यानी हर एक सिस्टम आपके जितने भी आपके इस नेटवर्क के अंदर सिस्टम्स हैं हर किसी के साथ कनेक्टेड होता है। तो इसमें केबलिंग की कॉस्ट ज़्यादा आती है और केबल का अगर आपने देखना है, जैसे अभी फोर सिस्टम है तो केबलिंग का सिंपल सा फार्मूला है N N minus one by two, यानी कि मान लीजिए यहाँ पे फोर नोड या कंप्यूटर हमने लिए तो यहाँ पे सिंपल सा इसको अगर आप देखेंगे तो four four minus one three by two, four three times twelve and two, total आपके सिक्स यहाँ पे कनेक्शंस बनेंगे। उसी तरीके से आप फाइव टेन अगर उनके लिए लेते हैं तो और भी ज़्यादा आपको यहाँ पे केबलिंग दिखेगी। तो इसको मैनेज करना, इससे देखिए मेन प्रॉब्लम क्या होगी, मैनेज करना काफ़ी बड़ा इसको हार्ड यहाँ पे होता है। एक तो केबलिंग इसमें है और दूसरा यहाँ पे आपको ये नहीं पता चलेगा कि फेलियर कहाँ पे आया। तो इसको आपके स्मॉल नेटवर्क के लिए यूज़ किया जाता है। बड़े नेटवर्क अगर हम इसमें बनाएंगे तो उसमें केबलिंग भी ज़्यादा होगी, कॉस्ट भी ज़्यादा होगी, और अगर कोई आपका वहाँ पे फेलियर आता है तो उसको आइडेंटिफाई करना उसको काफ़ी प्रॉब्लमेटिक हो जाता है। तो सिंपल सा, each node is connected to all other nodes, it is also called point to point network. इसको पॉइंट टू पॉइंट नेटवर्क भी कहा जाता है, यानी कि एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट, या क्लोजली कनेक्टेड भी कहा जाता है। And next high speed communication इसमें पॉसिबल है, सिंपली इसका एडवांटेज है, and suitable for smaller network, या इस, ये स्मॉल नेटवर्क के लिए काफ़ी अच्छा है। तो ये तो हमारा था नेटवर्क टोपोलॉजी। कुछ और टॉपिक्स हमारे हैं टाइप्स ऑफ नेटवर्क, वो भी हम डिस्कस करते हैं। उससे पहले स्क्रीनशॉट आप इसका ले सकते हैं नोट्स के लिए।
तो आई होप आपने इसका स्क्रीनशॉट ले लिया होगा। तो हम चलते हैं नेक्स्ट टॉपिक पे, उसको भी हम डिस्कस करते हैं, types of network, types of network को।
हम डिस्कस करते हैं।
और ये आपका होता है बेसिकली जियोग्राफिकल बेसिस पे, यानी कि फिजिकली एक जो आपका नेटवर्क है वो कितने एरिया में एक्सपेंड हो सकता है या उसकी डिस्टेंस कितनी है। वैसे तो आपने लोअर क्लासेस में इन सभी को डिस्कस किया होगा, जिसमें सबसे पहले हमारा आता है लोकल एरिया नेटवर्क या सिंपली लैन। अब देखिए लैन जो है ये काफ़ी आपका छोटा एरिया में इसको आपका क्रिएट हम करते हैं, किसी स्कूल के अंदर हो, कॉलेजेस के अंदर हो, या कोई ऑफिस बिल्डिंग हो, या कोई भी आपकी छोटी ऑर्गेनाइजेशन जो कि एक ऑफिस बिल्डिंग की तरह है, जो एक बिल्डिंग के अंदर आती है, तो वहाँ पे सभी जो कंप्यूटर्स हैं उनको कनेक्ट करने के लिए आपका सिंपली हम लैन को यूज़ करते हैं। इसका मेन एडवांटेज यही है कि आपस में वो सभी सिस्टम्स जो हैं आपस में कम्युनिकेट कर सकते हैं, किसी रिसोर्स को शेयर कर सकते हैं, वो कोई डेटा हो सकता है, कोई डिवाइस हो सकती है। तो इसकी इन्हीं चीज़ों के लिए सिंपली हम लैन क्रिएट करते हैं या लोकल एरिया नेटवर्क क्रिएट करते हैं। और इसे आपका क्रिएट किया जाता है या इसके अंदर जो टर्मिनल्स हैं या सिस्टम्स हैं उनको हम कनेक्ट करते हैं ईथरनेट केबल या सिंपली लैन वायर से। तो सिंपल सी इसकी डेफिनेशन है, it is a network that connects computer in a limited geographical area such as school हो गया, और ऑफिस बिल्डिंग्स हो गई, कॉलेजेस हो गए, या कोई भी आपकी बिल्डिंग्स या ऑर्गेनाइजेशंस हो गई, तो वहाँ पे हम इसको यूज़ करते हैं। A LAN is useful for sharing resources like file, printers और भी आप डिवाइसेस इसमें यूज़ कर सकते हैं, एंड कम्युनिकेशन, यानी कि कम्युनिकेशन के लिए और रिसोर्स शेयरिंग के लिए मेनली हम लैन को यूज़ करते हैं। जैसा काम आपका सिंपली किसी भी नॉर्मल बिल्डिंग्स के अंदर होता है, यानी कि एक बिल्डिंग के अंदर कोई भी आपका अगर ऑर्गेनाइजेशन है, आपका कोई वहाँ पे प्राइवेट ऑर्गेनाइजेशन है, स्कूल्स हैं, कॉलेजेस हैं या कोई इंस्टीट्यूट्स वगैरह हैं, तो वहाँ पे हम लैन को यूज़ करते हैं। We use Ethernet cables, hubs, etc to create a local area network, यानी कि हम केबल्स की मदद से इसके अंदर आपके हब्स हो सकते हैं जो कि डेटा आगे ट्रांसफ़र कर सकता है, और ज़्यादा ही अगर आपका डिस्टेंस है तो रिपीटर हो सकता है। तो इनकी मदद से सिंपली एक लोकल एरिया नेटवर्क या लैन को क्रिएट किया जाता है। नेक्स्ट है हमारा मैन, यानी कि मेट्रोपॉलिटन एरिया नेटवर्क। सिंपली इसको शॉर्ट में मैं यहाँ पे लिख देता हूँ मैन। तो मैन जो है ये सिंपली आपका थोड़ा सा बड़ा होता है, आपका जिसके अंदर छोटे-छोटे लैन भी हमारे हो सकते हैं, यानी कि छोटे-छोटे लैन नेटवर्क्स हमारे हो सकते हैं। और ये एक आपका शहर के अंदर या फाइव टू फिफ्टी किलोमीटर्स या काफ़ी बार उससे भी ज़्यादा इतने डिस्टेंस को कवर करता है। और इसमें मेनली आपका ये तब यूज़ होता है जब किसी बड़ी ऑर्गेनाइजेशन या किसी ऑर्गेनाइजेशन की, स्कूल्स की या कॉलेजेस की अलग-अलग ब्रांचेज आपका एक ही शहर के अंदर होती हैं, तो वहाँ पर हम मैन को यूज़ करते हैं। और मेनली आपका जिसमें जो कनेक्टिंग होती है उसमें हम कोएक्सियल केबल, जैसे आपका घरों पे केबल आता है, केबल कनेक्शन आपने लिया होगा, तो उन ये इसका एग्जांपल है क्योंकि पूरे शहर में वो जो है फैला रहता है। और मेनली इसके जो, इसको जो ओन किया जाता है, इसकी जो अथॉरिटी होती है वो आपका किसी प्राइवेट ऑर्गेनाइजेशन या किसी गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन की होती है, यानी कि ये प्राइवेटली ओन्ड आपका नेटवर्क है। तो ये सिंपल सा है, it is a computer network या आपका नॉर्मल नेटवर्क भी इसको हम बोल सकते हैं, जरूरी नहीं कंप्यूटर को ही आपस में कनेक्ट किया जाए। That usually covers a large area Large area than LAN, यानी कि एक लैन से ज़्यादा एरिया ये कवर करता है। It covers area 5 to 50 kilometres, 5 से 50 किलोमीटर तक का इसका डिस्टेंस है mainly. A MAN is typically owned by owned and operated by a single entity, यानी कि एक सिंगल एंटिटी या सिंगल ऑर्गेनाइजेशन ही इसको ओन करती है maximum time, such as government body हो सकती है या कोई लार्ज कॉरपोरेशन हो सकता है, कोई स्कूल्स या कॉलेजेस या इंस्टीट्यूट्स या कोई भी और ऑर्गेनाइजेशन हो सकती है। तो ये आपका एक थोड़ा सा वाइड एरिया है लैन के मुकाबले। नेक्स्ट हमारा है वाइड एरिया नेटवर्क या वैन। तो वैन जो है सिंपल सा काफ़ी ब्रॉड जो होता है, जो आपका इंटायर सिटीज़ में अलग अलग सिटीज़ में फैला हुआ होता है, कोई बड़ी आपके कॉरपोरेट्स हैं तो उनके जो ऑफिसेज होते हैं अलग अलग शहरों में होते हैं, तो वो ही आपका यहाँ पे वैन को क्रिएट करते हैं मेनली। इसमें हम फाइबर ऑप्टिक को यूज़ करते हैं जो कि लॉन्गर डिस्टेंस के लिए आपका यूज़ होता है। तो ये अलग अलग सिटीज़ को, कंट्रीज़ को या कॉन्टिनेंट्स को आपस में कनेक्ट करता है। तो इसका तो जो सबसे बड़ा एग्जाम्पल है वो इंटरनेट हो गया खुद ही, क्योंकि वो सबसे बड़ा आपका ग्लोबल नेटवर्क है, यानी कि पूरे अर्थ के अंदर जितने भी हमारे कॉन्टिनेंट्स हैं या कंट्रीज़ हैं सभी को जो कनेक्ट करता है, जो सबसे बड़ा वैन या जो सबसे बड़ा नेटवर्क हमारा है तो उसको हम इंटरनेट कहते हैं, जिसमें हमारे ऑलमोस्ट सभी जो कंप्यूटर्स हैं वर्ल्ड के जो इंटरनेट से कनेक्टेड हैं तो एक दूसरे से वो कनेक्ट होते हैं। तो सिंपली ये इसका एग्जांपल हो गया। और इसके अंदर छोटे छोटे और भी आपके जो यहाँ पे नेटवर्क्स हैं वो हो सकते हैं, यानी कि बहुत सारे मैन आपके हो सकते हैं, छोटे छोटे लैन हो सकते हैं, तो उनको सभी को कनेक्ट करके मेनली आपका एक बड़ा नेटवर्क बनता है जिसको हम वैन कहते हैं या सिंपली वाइड एरिया नेटवर्क कहते हैं। तो it is a computer network that covers a large geographical area such as city या सिटीज, कंट्री या कंट्रीज और continents. It combines many smaller network. The internet is the largest WAN, यानी कि इंटरनेट इसका एग्जांपल है या सबसे बड़ा हमारा वाइड एरिया नेटवर्क है। उसके बाद लास्ट हमारा आ जाता है पर्सनल एरिया नेटवर्क यानी कि पैन। अब देखिए पर्सनल एरिया नेटवर्क जो होता है एक इंडिविजुअल के अराउंड इसको क्रिएट किया जाता है। जैसे आप लोगों ने किया होगा काफ़ी बार, आप लोग वाईफाई शेयर करते हैं सेम अपने फ्रेंड्स के साथ, फैमिली के साथ, तो सिंपली आपका पर्सनल एरिया नेटवर्क है, या सिंपली ब्लूटूथ से आप कनेक्ट होते हैं तो उसको भी हम बोल सकते हैं कि ये भी आपका एक पर्सनल एरिया नेटवर्क के अंदर आता है। तो सिंपल सा है, it refers to a small network of communication. It is a computer network या कोई भी आपका नेटवर्क हो सकता है, मोबाइल भी आपका एक मिनी कंप्यूटर ही है, तो आप यहाँ पे मोबाइल नेटवर्क भी अगर लिखते हैं तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। It is a computer network और organised around an individual person like data sharing through WiFi and hotspot. आपने काफ़ी बार इसको यूज़ किया होगा, वाईफाई हॉटस्पॉट कर ऑन करके आप सिंपली डेटा को शेयर करते हैं। इसकी रेंज काफ़ी कम होती है, फाइव टू टेन मीटर्स, काफ़ी बार ज़्यादा ही अगर है तो फिफ्टीन टू ट्वेंटी मीटर्स तक ये जाती है। तो सिंपल सा ये है पर्सनल एरिया नेटवर्क। तो इसी के साथ हमारी ये वीडियो भी खत्म होती है। उससे पहले स्क्रीनशॉट आप इसका ले सकते हैं नोट्स के लिए। तो इसी के साथ हमारी ये वीडियो भी ख़त्म होती है और ये टॉपिक्स भी हमारे कंप्लीट होते हैं। तो मैं मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में, वीडियो नंबर 41।